Hello and welcome to Prince Photography and Photoshop और आज का टुटोरिल बहुत ही इंट्रेस्टिंग होने वाला है जिसमें मैं आज आपको free Photoshop Cinematic Action देने वाला हूँ जो के description में है आप download कर सकते हैं और मैं उस action के बारे में बताऊँगा किस तरीके से हम अपने Photoshop पर upload करेंगे और किस तरीके से उसका इस्तमाल करेंगे जिससे हम एक किसी भी portrait में बहुत ही बहतर Cinematic look create कर सकें सिंगल क्लिक के द्वारा तो बिना किसी देरी के हम शुरू करेंगे जैसा कि आप इस वक देख रहे हैं Photoshop का एक image open करके रखिए यह image stock shot है और आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं तो मैं दिखा दूँ मैंने इसे कहां से डाउनलोड किया है तो basically मैंने यह रानसल स्टोंस का यह image है जिसे मैंने डाउनलोड किया है pixels से तो इसका link भी मैं आपको description में provide करा दूँगा तो यहां से आप image को ले करके आप edit कर सकते हैं तो desktop पर जैसे की देख रहे हैं आप image एक open है Photoshop desktop पर तो अब हम इस पर action काम करना शुरू करेंगे तो सबसे पहले action हमें load करना है तो हम इस पर और कुछ अप्लाई नहीं करेंगे directly action के तुर यहां पर color करना permanently जो है यहां पर जो play कर निशान दिख रहा है आपको यह action का एक sign होता है तो यह आपको यहां से मिल गाएगा अब किसी भी action को load करने के लिए हम क्या करेंगे यहां पर आजाएंगे जो आपकी यह तीन लाइन सही से दिखी होंगी उन्हें हम click करेंगे और यहां पर आजाएंगे हम load action तो मैं load action करना हूँ तो यहां पर location है आपकी action जहां आपकी action जहां आपने save करके रखा हुआ है उस जगे पर आप आएं और उसे upload करेंगे तो मैं इस वक्त apply करने वाला हूँ जो मैंने आपके लिए select करके रखा है जो cinematic है sorry cinematic color action यहां पर तीन actions दिये हुए तो आप चाहें तो तीन एक्साइट click कर सकते हैं otherwise आप single single upload कर सकते हैं तो मैं यहां पर orange and tail यह बारी बारी से दिये हुए यहां तेनो अलग अलग तरीके से काम करते हैं तो तीनो एक्साइट करना और open कर दूँगा तो यहां पर देखेंगे तीनो actions यहां पर बारी बारी upload हो चुके हैं मैं अगर इन्हें बंद कर दूँ तो तीनो इस तरीके से action यहां पर orange and यह करके upload हो गया है अब इन actions का हम इस तरीके से करेंगे तो सबसे पहले क्या करना है अमसे सबसे उपर वाला है हम इसे click करेंगे और यहां पर देखें कई सारे options आपको यहां पर नजर आ रहा हुए तो आप जिस तरीके से करना तरीके के colors हैं, तो सबसे पहले मैं orange and tail click कर रहा हूं, तो यहां पर देखें, मैं ने orange and tail click किया, और simply यहां का play का जो button है, उसे मैं play कर रहा हूं, तो यह process करेगा, और simply आपके colors change हो जाएंगे, तो अगर before and after आप देखें, तो आपकी image कुछ इस तरीके की थी, और अभी आपकी जो और apply करना चाह रहे हैं, तो आपको क्या करना है, आप simply इन चीजों को delete कर देखें, जो आपने apply किया था, फिर से वहां पर जाएं, orange and blue है, orange and blue, लेकरें, तो देखेंगे, यहां पर जो orange था, तो orange था है, लेकिन जो greenly area था, वो blue में convert हो गया, तो इस तरीके से आप इन presets presets का है, इस्तमाल कर सकते हैं, यहां presets इन्हें नहीं बोलते हैं, Photoshop में actions होते हैं, और lightroom में presets होते हैं, यहां पर देखेंगे, second option भी दिया हुआ है, तो इसे मैं click करूँगा, तो यहां पर भी कुछ different color की चीज़े दिखेंगे, यहां पर आप मैटरेड है, तो यहां पर मैटर आपको, मैं इसे bleed कर दे रहाँ, जैसे मैंने यहां पर image open करके रखी थी, आप simply image को open करें, brightness and contrast, आप select करें, थोड़ा बहुत saturation जो आप करना चाहते हैं, वो कर सकते हैं, उसके बाद आपको simply क्या करना है, action पर आना है, और अपने preset को, जो आपका action है, उसे apply कर देना है, यहा पर apply हो चुका है, सबसे जुरूरी बात यह कहना चाहूंगा, इस action का link, जो है मैंने description में दिया हुआ है, आप वहाँ से download कर सकते हैं, और आप इसे इसे इस्तमाल कर सकते हैं, जिस image की मैं edit कर रहा हूं, यह image का भी link मैं description में दे रहा हूं, तो आप वहाँ से download करके, इस image पर काम करके देख सकते हैं कि यह किस तरीके से work करता है, तो आगे भी इसी तरीके के accents and presets के साथ मैं आपके सामने आता रहूंगा, तब तक के लिए आप मेरे चैनल को subscribe कर सकते हैं, like कर सकते हैं, comment करें, और share भी करें, क्योंकि जानकारी जितनी जादा तक दूर तक पहुंचे उ नए tutorial के साथ आपके सामने हाजरूंगा, तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्क्राइब, thank you.